है लो जी है लो है लो है लो तो जो भी लोग बोलते ना के रनवीर तुने हर किसम की अंडा करी बना दी अब क्या अंडे की सिर्फ करी बनती है तो नौशकार में रनवीर ब्रार और अंडे की सिर्फ करी नहीं बनती है बहुत अमेजिंग सुपर टेश्टी स्नैक बनता है वो कि वहाँ सब भाग जाए हम उसको एक ने तरीके से बनाएंगे ठीक है तो नशकार मैं वंडब नहीं सकार मुरं विवरार बिलते हैं प्रार मतब एक होती है रेसिपी है एक होता है रेसिपी का चटकारा और एक रेसिपी का जल्वा यह यही रेसिपी तो जो है वो है लेकिन इसका चटकारा और इसका जल्वा कमाल है अन्डे तोड़ लिए धेर सारे मेरे को बोला है कर अन्वीर एक दरजन तो कम से कम बना दो सब का लंच हो जाए रहागा देखिए अगर उबले अंडे होते तो आप उबले अंडे के अंदर ठेस्ट दे पाते नहीं दे पाते ना लेकिन हम जैसे बनाएंगे आप उसके अंदर ठेस्ट देंगे एकदम ज़धर रिबस्त टाइप में 65 का नाम 65 क्यों पड़ा और इसको 65 क्यों कहते हैं 1561 बार मैं बता चुका हूँ एक बार और बताऊंगा इस बार चित्रों के साथ समझानी कोशिश करूँगा उसके लिए वेट कर लिए पहले अंडे की कहानी पूरी करते हैं बेसिक टेस्ट दिया है हमने अंडे के अंदर बेसिक अगर आप मश्रूम खाते हैं तो बारीक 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 बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके मश्रूम डाल लीजिए थोड़ा चीज डाल लीजिए गरेट करके अचली चीज डालें क्या डाल लेते है चीज मंगवाय जाए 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 रणवीर तो बोल देदा है सहाब की तरह चीज मंगवाया जाए गर पर तो खुदी करना बड़ता सब अब यहाँ पर क्या करना है ना अंडे को मिक्स करना है उसके अंदर हवा नहीं भरनी जादा ठीक है मतलब ऐसे उसको लेके लगे नहीं रहना बस धीरे-धीरे मिक्स करना है ताकि इंग्रीडेंट्स मिक्स हो जाए हमको अंडे का इलास्टिक टेक्च्चर चाहिए और क्यों चाहिए वही बताऊंगा मैं चीज डाल दिया, नमक डाल दिया, बेसिकली जो आपको अच्छा लगता है उसके अंदर डाल दीजिए उसके बाद डालिये जी, ओल, कुछ पैन के अंदर, कुछ अंडे के अंदर, बहुत लाइटली फोल्ड कर रहा हूं है दूसरी दरफ जो भी आपका सबसे मोटा पैन ह उसको अच्छे से गरम कर लिजएगा, ऐसे खाली, उसके अंदर डाल देना है अपना अंडा, दस तक गिल्ले रनवीर पराल, चल्दी बढ़िये मेरे को, मजे के रस्पी है, ना अवन चीए, ना कुछ चीए, ना ये, ना वो, और थोड़ा नीचे से भी लग जाएगा, ट खोल के मत देखिए, ठीक है, अगर गास पका रहे हैं, तो एक चीज जरूर कर सकते हैं, कि पैन को थोड़ा आगे पीछे कर सकते हैं, ताकि सेंटर में हीट जादा ना लगे, ये किसम से आपने केक बना लिया अंडे का, और इसको चाह तो इसी में ठंडा कर लिजिए, चाह है, कमंडे यूज कर सकते हैं, दूसरे ऐसा नहीं कि आपको इतना बड़ा पैन यूज करना है, आप चाहे तो छोटा पैन भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, तीसरा, अगर आपके पास मोटा पैन नहीं है, उपर रखने के लिए कोई बात नहीं, सिल्वर फोय लग दीजिए, ठकन लगा दीजिए, ठकन के अंदर गरम पानी डाल दीजिए, कोईला डाल दीजिए, अगर आवन है तो आवन में डाल दीजिए, मतलब हर तरह से यह पॉसिबल है, ठीक है, चौथा अगर आपको बिल्कुल ही डर लग रहा है कि नहीं रणवीर तो काम ही बड़ा खराब ह तो आप एक काम करिये, आपना एक मोटा सा ओमलेट बना लिए तो हो सकता है लेकिन जो इसका टेक्स्चर है ना मलाई जैसा वो आपका ओमलेट में नहीं मिलेगा, यह असान है, मैं सच बता रहा हूँ हूँ, लगा दो अवन में डाल दो यहाँ गैस पे धीरे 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 आप करोगे उतना अच्छा है और एक टाइम पर आपको लगता है कर नहीं नीचे से जल रहा है तो उसको पलट भी ठीक है? इसको डाइस करके इसका एक चिली बनाईए, एक मंचूरियन बनाईए, एक पकोड़ा बनाईए, एक फिंगर बनाईए, जो मर्जी करिए, क्या द एक लाइन क्यों का दी, अभी पिक्चर का नाम ले दिया, और उसमें भी कॉपीरेट आजए अब रमासर क्यों बोल दिया, एक प्रिश्मिला, मतलब खाना बनाते समय गोई गरीब गुन-गुनावी नहीं सकता, बंद कर देता हूं मैं यह, खाना बनाने का बिजनस, क्यों अधरक लसन हरी मिर्च को ऐसा ही कूटियेगा, अगर हमाम दस्ता नहीं है तो थोड़ा मिक्सी में डाल लीजेगा, लेकिन हमाम दस्ता करीदने का जुगाड कर लीजेगा, अमेजन पे मिलता है, नीचे लिंक भी होगा, देखिए चिकन 65, आलू 65, मश्रूम 65, पनीर 65, यह जो आजकल चल रहा है, उसकी 65 रेस्पी चल लीजेगा, जो ओरीजिनल रेस्पी है, उसकी कहानी है, कि A.M. Bukhari साफ थे, उन्हों है 1965 में बुहारी होटल में इसको इन्वेंट किया, और वो बुहारी होटल जो है, आज भी वहीं खड़ा है, वहाँ पर आज भी चिकन 65 मिल सप्राइस बन गया हो, आज चैन्नाई में बुहारी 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 दिखता सब्जागा, तो कही बार क्या होता है, एक डिश में इतनी पावर होती है, कि वह आने वाली पुष्टों को बना जेती है, इस बार दिश हम लोग कही बार क्लाउट कोशिच करते हैं, या चो 1639 में जब बृटिश ने मदरास बसाया, जो आज का चैन्नाई है, तब उनके ध्यान में ये था कही न कहीं ये कैंट बनेगा, और 1774 में वहाँ पर कैंट बना, केंटोनमेंट बना, फौजी चावनी बना, और फौजी चावनी बनने के साथ बनी मदरास रेजिमेंट, जो क नौन वेजटेरिन खाना चाहिए होता था, क्योंकि ब्रिटिश ये बिलीव करता थे कि चिकन और अरंड़ आपको प्रोटीन देता है, क्योंकि वो फाल लीटर्स थे, इसलिए ये चिकन का कल्चर, नौन वेजटेरिन कल्चर चिन्नाई में शुरू होगी, और बने चिन्न कल्चर और मेस कल्चर को आगे बढ़ाते हुए चिकन सिक्स्टी फाइव जैसी डिशेज आई जो आज आइकॉनिक है अभी इसको जैसे मर्जी आपको काटना है, काट लेजेए फिंगर में, डाइस में, डाइस में काटते हैं मलोग यह देखिए क्या मज़े का टेक्स्चर देखिए अब क्या बस साइड्स थोड़ी ट्रिम करिये देखिए क्या फर्स्ट क्लास जूसी हो गया है कोई कहेगा यह अंडा है यह देखिए जो बाद में अंडा डालाना उसका एकवाइट कैसे इसको सौसेज जैसा टेक्स्चर देखिए जो एक दो थोड़ी जादा बड़े कटके हैं उनको मैं साइज में लेके आ रहा हूँ तो आप टेक्स्चर देखिए कया कमाल है आपके ऐसे फर्स्ट क्लास मार्बलिंग है देखिए देखिये अग लोग मार्बलिंग बोलते हैं इसको मारबल जैसा फील है ना चल, जिन्दगी की गाड़ी को आगे बढाते हैं, देखिए अब आम तौर पे क्या होता है, आम तौर पे, आप अंडे को बॉल करते हैं, बॉल करने के बाद फिर आप वो अंडा लेते हैं, उस अंडे को काटते हैं, बैटर लगाते हैं, ना तो वो बैटर चिपकता है अंड तक टेस्ट जाता है, यह जो फॉर्मॉला आप समझ लीजे, कहीं भी उस करें, इंडियन चाइनीज बनाईए, एक करी भी बना सकते हैं इसकी, अब जो करना है मैरनेट, मैरनेट करने करें देखें, अदर कलसन का पेस्ट, दही, देखें का फर्स्ट क्लास मैरनेट हो रहा है, इसके बाद, बेसन थोड़ा सा, कॉन स्टार्च, चावल काटा, और थोड़ा मैदा, थोड़ी हिंग भी डाल सकते हैं, ठोक के लाल मिर्च फ़र कलर, सॉल्ट, यह लीजे, क्या हम फस्त लास चीज बनी देखें, अब इसको कर देना जी, क्रिपसी फ्राइ, तेज आंच प चिली, पनीर, यह यह पनीर 65 इसके आद नहीं बूल गया, तो मेरा नाम बल दीजेगा आप, वैसे विए बहुत दिमांड थी, पीछे के रनवीर हर बार करी-करी दिखाते हैं, और स्नाक्स कब दिखाओगे अंडे के, यह तो मैंने आपको अंडे का टेक्च्चर दिखाने क्या फर्स्ट क्लास टेक्च्चर है, बाहर से कृपसी, अंदर से जूसी, अब तो बहुत सिंबल है तड़का मारना है, देखिए, चिकन 65 कभी भी ग्रेवी वाला, तरी वाला, टोमेटो केचप वाला, सोया सॉस वाला, नहीं होता है, चिकन 65 हमेशा ड्राइ होता है, उसकी खूबी यह होती है, कि उसमें तड़का जो है वही उसकी जान होती है, पहले आपने बैटर को अच्छे से सीजन किया, एक तो बैटर क्रिस्पी है, बैटर में आपने मिर्च डाली हुई है, सब कुछ डाला हुए है, उसके बाद फिर आप बहुत अगर बैटर ही खराब कर मतलब सॉस बहुत हैवी करने का मज़ा नहीं आएगा इसलिए जो फ्लेवर है वो तड़के का है जो चौक है वही इसकी मोनोपोली है, ठीक है, तो चौक के लिए सारी कटिंग हमने कर रखे देखे यह है, यह है, ओल भी ठीक थाक, जादा नहीं विकाद आप इसके अंदर अधरी ओल है लेकिन ओल चाहिए क्योंकि फ्लेवर ओल करता है, मतलब आप चाहे तो हरी मिर्च को ना एक बटा दो करके भी डाल सकते हैं, मैंने आप पेस्ट में डाल दिया सबकुछ, नहीं तो अधरग लसन चॉप कर लीज़े, अधरग लसन मोटा मोटा ऐसे कर लीज़े और हरी मिर्च को एक बटा दो स्लाइस करके साथ में डाल दीज़े, आपकी चॉइस है, इसको पंजाबी स्लाइल तरका नहीं बारना, ऐसा नहीं के अधरग लसन ब्राउन करना, बस पकाना है बस, इसके अंदर बैटर में अरड़ी दही है, इसलिए यहां पर दही नहीं ड अच्छा कड़ी बता, कड़ी बता बड़ा इंपोर्टन्स, धनिये की डंडी, धेर सारी काली मिर्च, यह मोनोपोली है यह धेर सारी काली मिर्च, देखे बिंदास चला रहे ना आप, तूट रहा है, नहीं तूट रहा, थोड़ा सॉल्ट, चीटिंग है यह बट थोड़ी कौन कहेगा, कौन कहेगा कि यह पानीर 65 नहीं है, मसाले की पिशे तो लड़ाई होती है, बीच में फ्राई चिली आती है, अधरे कलस्तन आता है, थोड़े वो करम्स आते हैं फ्राइंग के, कौन कि उलश आते हैं प्राइंगा को साथनन सक्क्राइन है, यह जा है, मसाले कर चाद़ू यह, अन् मैं लोड़ा सेयायं है, रहा है इंट को इन्वावदती है, वीचमारू और उंजबांवान्स सभस्टन सानदीर 6 शचा